हेलो एवरीवन, मैं हूँ रीना और आप सभी का स्वागत है Reena Ki Duniya में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बटाटा बड़ा या आलू बड़ा की रेसिपी। तो चलिए फटाफट रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो बटाटा बड़ा या आलू बड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम आलू को बॉयल करेंगे। तो यहाँ पे हमने 500 ग्राम आलू को अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और इसको ऐड कर दिया है कुकर में। और कुकर में ऐड करने के बाद में साथ ही में पानी ऐड कर देना है। तो यहाँ पे मैं पानी भी ऐड कर दी हूँ। तो चलिए इसका ढक्कन लगा देते हैं और रख देते हैं गैस पे। और गैस पे तीन सीटी आने तक इसको उबालना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे तीन सीटी आ गया है तो हमने गैस को कर दी है बंद। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू ठंडा हो गया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। और निकालने के बाद हमने छिलके को निकाल के इस तरह से मैश कर लिया है। और चलिए तो मैश करने के बाद बना लेते हैं मसाला। तो यहाँ पे गैस पे तेल गरम हो रहा है और तेल गरम हो जाने के बाद यहाँ पे ऐड करना है एक से डेढ़ चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। कुछ सेकंड के लिए इसको सौते कर लेंगे। और उसके बाद इसमें ऐड करना है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। और गैस का फ्लेम लो रखना है और थोड़ा सा ऐड करना है हींग। और इसको भी आधे मिनट के लिए चलाते रहना है। और चलाने के बाद इसमें ऐड करना है भुना हुआ रो जीरा पाउडर। तो यहाँ पे हमने चलाते हुए आधे मिनट हो गए हैं। तो इसमें ऐड कर देना है बॉयल किया हुआ आलू और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए मसालों को, आलू को अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आधे मिनट के बाद। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करें। साथ ही में इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच चाट मसाला चटपटा बनाने के लिए। और साथ ही में आधा चम्मच ऐड कर देना है गरम मसाला पाउडर। वापस से इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पे हमारा आलू का मसाला तैयार हो गया है। तो चलिए इसमें ऐड कर देना है ढेर सारा धनिया की पत्ती, मिक्स कर देना है। तो हमारा बड़े का मसाला बनके हो गया है तैयार। तो इसको होने देते हैं ठंडा और बना लेते हैं बड़े का घोल। तो यहाँ पे हमने एक बॉल के करीबन ली है बेसन और इसमें ऐड करना है दो चम्मच चावल का आटा।
तो यहाँ पे मैं एक चम्मच बड़े चम्मच से ऐड कर रही हूँ चावल का आटा, इसलिए हमने एक चम्मच ऐड की है। आप छोटे चम्मच से करें तो दो चम्मच के करीबन ऐड करें चावल का आटा। और चुटकी भर इसमें जाएगा हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हमने आलू में भी ऐड की है तो आप उस हिसाब से नमक यहाँ पे ऐड करें। और धीरे धीरे पानी ऐड करके एकदम स्मूथ सा घोल बना लेना है। और यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैं और ऐड कर रही हूँ और एक ही साथ पानी को ऐड नहीं करें, नहीं तो बैटर गीला हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा घोल बन के तैयार हो गया है। तो इसमें ऐड करना है चुटकी भर खाना सोडा, जो भजिए वगैरह हम सोडा ऐड करते हैं वो, और उसको ऐड करने के बाद वापस से एक बार मिक्स करना है। और आप देख सकते हैं इस तरह का घोल होना चाहिए। तो चलिए हमारा घोल भी बेसन का बनके तैयार हो गया है और मसाला भी तैयार है। तो फटाफट बड़े को बना लेते हैं। तो हमने यहाँ पे आलू के को इस तरह से आपको जो भी शेप पसंद हो उस हिसाब से आप बनाएं। हमने दोनों साइज़ के बड़े को आपको दिखाया है, इस तरह से भी बना सकते हैं। तो यहाँ गैस पे हमारा तेल गरम हो गया है। तो तो आलू को इस घोल में ऐड करना है इस तरह से और इस तरह से मिक्स करके और ऐड करना है तेल में। तो चलिए तेल में ऐड कर देते हैं सारे बड़े को। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने बड़े को ऐड कर दी है तेल में और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। और चम्मच से इस तरह से सारे बड़े के ऊपर ऑयल ऐड कर देंगे ताकि पलटने के टाइम इधर उधर लगे ना घोल। तो इस एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है तो चलिए इसको पलट देते हैं। और दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। अगर आपको लाइट कलर के बड़े पसंद हो तो आप उस टाइम ही निकाल सकते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा सा डार्क कर रही हूँ कलर को, क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ा सा डार्क कलर पसंद है बड़े का। तो चलिए यहाँ पे बड़े हो गए हैं तो निकाल लेते हैं। और बाकी के सारे बड़े को इसी तरह से बना लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़े को। तो चलिए गर्मा गर्म बड़े को सर्व कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने गर्मा गर्म आलू बड़े को सर्व कर दिया है। तो आप इसको चाय के साथ बारिश के मौसम में इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस रेसिपी को एक बार ज़रूर आप ट्राई करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें। और आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.